Hello friends, welcome to Ezee study. दोस्तों आज बात करेंगे कक्षा 12वीं विषय भूगोल ज्योग्राफी के इंपॉर्टेंट रियल मॉडल पेपर के बारे में, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही दोस्तों इस पूरे मॉडल पेपर का पूरा सॉल्यूशन इसी वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा, तो आपको कहीं और जाने की कोई जरूरत है नहीं। बस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। अच्छा लगे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों इस पूरे वीडियो की फुल पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, तो लिंक डिस्क्रिप्शन पर है, आप वहाँ से Telegram join kijiye. तो देखते हैं, सबसे पहले आपका है सही विकल्प लिखिए। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे आपका दिया हुआ है कि अमूलवादी विचारधारा का प्रतिपादन किसने किया। चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर है मार्क्स ने किया। किसने किया? मार्क्स ने किया। सेकंड क्वेश्चन आपका कि विश्व के किस महाद्वीप में जनसंख्या सर्वाधिक है, तो इसका राइट आंसर है विश्व में एशिया महाद्वीप में जनसंख्या सर्वाधिक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा एक तृतीय क्रियाकलाप है, तो इसका राइट आंसर है व्यवसाय एक तृतीय क्रियाकलाप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से किस राज्य से सर्वाधिक अप्रवासी आते हैं। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, अगर आपको क्वेश्चन में पूछता है से किस राज्य से सर्वाधिक अप्रवासी आते हैं, तो आपको उसका राइट आंसर बिहार देना है, क्योंकि दोस्तों देश में उत्तर प्रदेश और बिहार दो ऐसे राज्य हैं जहां से सर्वाधिक अप्रवासी आते हैं। अगर यहाँ पे पूछा होता अगर यहाँ पे पूछा होता कि किस राज्य में सर्वाधिक अप्रवासी आते हैं, तो अगर में होता तो इस दशा में इसका राइट आंसर होता महाराष्ट्र। तो आपको छोटी सी चीज से और में को ध्यान रखना है, इससे आपका एक नंबर बन भी सकता है और आपका एक नंबर बिगड़ भी सकता है। इसलिए हमने आपको क्लियर कर दिया कि अगर पूछा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य से सर्वाधिक अप्रवासी आते हैं, तो आप लोग अपने बुक के हिसाब से देख लीजिएगा, बाकी इसका राइट आंसर होगा बिहार। यदि पूछता है किस राज्य में सर्वाधिक किस राज्य में सर्वाधिक अप्रवासी आते हैं, तब उस दशा में आपका राइट आंसर होगा महाराष्ट्र। तो उम्मीद है आपकी ये कंफ्यूजन जो है दूर हो गई होगी। तो अभी इसका राइट आंसर क्या है? बिहार है। आप लोग अपने बुक के हिसाब से देख लीजिएगा, किसी में उत्तर प्रदेश भी दिया हुआ है, तो दोनों ही राइट हैं लगभग लगभग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से जल किस प्रकार का संसाधन है, तो इसका राइट आंसर है जल अचक्रीय संसाधन है। आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा होगा। पूरी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो आप लोग Telegram join kijiye. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। यहाँ पे आपके छह क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो पहला है आपका बेंदा मध्य भारत के डैश डैश क्षेत्र के जंगल में रहता है, तो इसका राइट आंसर है बेंदा मध्य भारत के अबूझमाड़ जंगल में रहता है। कहाँ? बेंदा मध्य भारत के अबूझमाड़ क्षेत्र के जंगल में रहता है। सेकंड है आपका डैश डैश से डैश डैश तक आयु संवर्ग कार्यरत जनसंख्या है, तो इसका राइट आंसर आप लोग मेरे को कमेंट के माध्यम से बताएंगे। जिसका जिसका आंसर सही रहेगा हम उसको पिन करके ऊपर लगाएंगे, जिसका रॉन्ग है तो कोई दिक्कत नहीं, हम आपको राइट आंसर भी बताएंगे। थर्ड है आपका भारत विश्व व्यापार संघ के डैश डैश में से एक रहा है, तो इसका राइट आंसर है संस्थापक सदस्य में से एक रहा है। इसका राइट आंसर है संस्थापक सदस्य। चौथा है आपका डैश डैश किसी देश के अत्यंत महत्वपूर्ण घटक होते हैं, तो इसका राइट आंसर है निवासी किसी देश के अत्यंत महत्वपूर्ण घटक होते हैं। तो इसका राइट आंसर है निवासी किसी देश के अत्यंत महत्वपूर्ण घटक होते हैं। नेक्स्ट है आपका समतल क्षेत्रों में ग्रामीण वस्तुओं का समतल क्षेत्र में ग्रामीण बस्तियों का डैश डैश प्रतिरूप दिखाई देता है, तो इसका राइट आंसर है प्रतिरूप बस्तियों का आयताकार प्रतिरूप दिखाई देता है, इसका राइट आंसर है आयताकार। नेक्स्ट है आपका भरमौर जनजाति क्षेत्र हिमाचल प्रदेश के डैश डैश जिले में है, तो इसका राइट आंसर है हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में है, तो राइट आंसर है चंबा जिले में है। जिस प्रकार से आपके रिक्त स्थान यहाँ पे पूरे होते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है, तो वीडियो लाइक जरूर कीजिए। आगे आपका थर्ड क्वेश्चन है सही जोड़ी बनाइए। क्या आपका थर्ड क्वेश्चन है? सही जोड़ी बनाइए। तो दोस्तों आपका यहाँ पे आइए इसको सही जोड़ी डिस्कस करते हैं। तो सही जोड़ी में एक ट्रिक ये अपनाई जा सकती है दोस्तों कि जो आपसे बन रहे हो, जो जो ऑप्शन आप लोग सबसे पहले उनका मिलान कीजिए। उससे होता यह है कि जो नहीं बनते उनके आंसर फिर क्लियर हो जाते हैं। जैसे चलिए आपको बताता हूँ, पहला विश्व में न्यूनतम लिंग अनुपात, तो आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है? कोयला, गेहूं, भूमध्य सागरीय कृषि, ऐसा कुछ हो नहीं सकता। एक ही ऑप्शन इसका राइट हो सकता है, संयुक्त अरब अमीरात। अब उसके बाद आपको मान लीजिए कोई नहीं पता है, तो अब आप नीचे से लीजिए परंपरागत ऊर्जा संसाधन, तो ऊर्जा संसाधन क्या है? कोयला है, सबको पता है। उसके बाद आप बचते हैं सामूहिक कृषि, अंगूर की कृषि और खाद्यान्न फसल। तो खाद्यान्न फसल क्या है दोस्तों? सबके घर में खेती होती है, पता है, खाद्यान्न फसल गेहूं है। अब बचता है सामूहिक कृषि और अंगूर की कृषि, तो आपको पता है कि अंगूर की कृषि जो है भूमध्य सागरीय कृषि होती है। तो उसके बाद आपका सामूहिक कृषि का राइट आंसर निकल के आ गया कोलर वहोज। तो इस प्रकार से आपको कुछ ट्रिक के माध्यम से सही जोड़ी सॉल्व हो गई। तो उम्मीद है वीडियो आपको बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा होगा। इसकी पूरी पीडीएफ के लिए आपको किसी प्रकार की दिक्कत की बात नहीं, आप Telegram join kijiye, वहां पे पूरी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं, आपका चौथा क्वेश्चन है यहाँ पे कि एक शब्द या वाक्य में उत्तर लिखिए। तो आपका यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, भारत में लिंगानुपात किस प्रकार ज्ञात किया जाता है? तो इसका एक फॉर्मूला है दोस्तों, सूत्र है कि भारत में लिंगानुपात ज्ञात करने का सूत्र किस इस प्रकार है कि स्त्रियों की संख्या बटे पुरुषों की संख्या गुणे एक हजार। ठीक, तो ये इसका आंसर होगा। सेकंड है आपका कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या एक दशमलव इक्कीस अरब है। थर्ड क्वेश्चन है आपका कि भारत के किस राज्य में स्त्री साक्षरता दर न्यूनतम है? तो इसका राइट आंसर है बिहार। जी हाँ, इसका राइट आंसर है बिहार। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे चौथा क्वेश्चन है कि बड़ी लाइन या ब्रॉड गेज में रेल पटरियों के बीच की दूरी कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर है सोलह सौ छिहत्तर एम एम। कितनी? पांच फीट छह इंच। इसको अगर पांच फीट छह इंच कह सकते हैं ये भी राइट है, और सोलह सौ छिहत्तर एम एम कह सकते हैं ये भी राइट है। इसके बाद पांचवा है, स्थान दिलाकर की जाने वाली कृषि क्या कहलाती है? तो आप सब इसका आंसर हमको कमेंट के माध्यम से बताएंगे। छठवां है आपका कि महानगर की जनसंख्या कितनी होती है? तो महानगर की जनसंख्या 40 लाख होनी अनिवार्य है। जिस भी शहर की जनसंख्या 40 लाख या 40 लाख के ऊपर है वह शहर महानगर की गिनती में आता है। तो इस प्रकार से आपका एक वाक्य में आंसर यहाँ पे क्लियर होते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सत्य सत्य, जो कि आपके छह क्वेश्चन हैं, छह अंक का आपका रहेगा।
पहला है आपका वेनेजुएला ओपेक का सदस्य देश है, तो ये आपका क्या है, राइट है। वेनेजुएला ओपेक का सदस्य देश है, ये आपका राइट आंसर है। उसका ये आपका राइट आंसर है, आप लोग इसको मैं कर देता हूं, ये आपका राइट आंसर है। उसके बाद ये आपका राइट आंसर। उसका नेक्स्ट है इथोपिया की राजधानी अदीस अबाबा है, तो ये भी आपका राइट है, इथोपिया की राजधानी अदीस अबाबा है। उसके बाद थर्ड है आपका कि आंतरिक प्रवास के अंतर्गत तीन धाराएं होती हैं, तो ये आपका असत्य है, रॉन्ग है, इसको मैं दूसरे कलर से कर देता हूँ। तीसरा आपका रॉन्ग है। चौथा है आपका कि भारत की संपूर्ण पहली जनगणना अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में संपन्न हुई, तो ये आपका राइट है दोस्तों। अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में भारत की पहली संपूर्ण जनगणना जो है संपन्न हुई थी, राइट है। उसका नेक्स्ट है आपका पांचवा आपका कि भारत कपास के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान है, तो इसका आपका ये आंसर गलत है, प्रथम नहीं द्वितीय स्थान है। उसके बाद अगला है आपका कि ईमेल एक जनसंचार का माध्यम है, ये भी आपका गलत है, ईमेल जनसंचार का कोई माध्यम नहीं है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि वेनेजुएला ओपेक का सदस्य देश है, ये आपका राइट है। सेकंड है आपका इथोपिया की राजधानी अदीस अबाबा है, ये भी आपका राइट है। थर्ड है आपका आंतरिक प्रवास के अंतर्गत तीन धाराएं होती हैं, आपका रॉन्ग है। चौथा आपका भारत की संपूर्ण पहली जनगणना अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में संपन्न हुई, आपका राइट है। उसके बाद पांचवा और छठवां आपके रॉन्ग है यहाँ पे। तो इस प्रकार से आपके सत्य सत्य जो है क्लियर होते हैं। आगे बढ़ते हैं, आप देखेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। तो दोस्तों यहाँ पे आपके पहले अपन पूरे क्वेश्चन देख लेते हैं, उसके बाद इनमें से कुछ आंसर जो आपको मिलने में कठिनाई है या फिर जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसके आंसर हम नीचे आपको जरूर बताएंगे। तो आप लोग फटाफट से पहले क्वेश्चन देख लो और क्वेश्चन याद करके रखना, कुछ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे छठवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि रेंटजेल के अनुसार मानव भूगोल की परिभाषा लिखिए। तो ये एकदम इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मैं आपको बता दूं मोस्ट आईएमपी है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट कि रेंटजेल के अनुसार मानव भूगोल की परिभाषा लिखिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका आंसर भी हम आपको नीचे प्रोवाइड करवा देंगे। इसी का एक अथवा क्वेश्चन है दोस्तों, मानव भूगोल के दो उप क्षेत्रों के नाम लिखिए। सातवां क्वेश्चन आपका कि चलवासी पशुचारण किसे कहते हैं अथवा व्यापारिक पशु पालन किसे कहते हैं। आठवां क्वेश्चन है आपका यहाँ पे स्थानांतरित कृषि की दो विशेषताएं लिखिए अथवा व्यापारिक कृषि की कोई दो विशेषताएं लिखिए। नौवां है आपका कृषि आधारित उद्योगों के नाम लिखिए अथवा कुटीर उद्योग की कोई दो विशेषताएं लिखिए। इसके बाद दसवां है आपका मानव बस्ती को परिभाषित कीजिए अथवा बस्ती के रैखिक प्रतिरूप का चित्र बनाइए। उसी प्रकार आपका आगे बढ़ते हैं, ग्यारहवां क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया हुआ है, मुख्य श्रमिक किसे कहते हैं अथवा भारतीय श्रमिकों को व्यावसायिक संवर्ग में वर्गीकृत कीजिए। बारहवां है गैरिसन नगर किसे कहते हैं अथवा प्रशासनिक नगरों के कोई दो उदाहरण। तो गैरिसन नगर ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको भी आप लोग ध्यान से देखिएगा, इसका आंसर हम आपको नीचे जरूर बताएंगे। उसके बाद है, इसके बाद अगला है आपका प्रदूषक एवं प्रदूषण में क्या अंतर है अथवा वायु प्रदूषण के कोई दो स्रोत लिखिए। चौदहवां आपका जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले तीन भौगोलिक कारक, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम आपको आगे पूरा आंसर इसका भी बताते हैं, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आगे इसका अथवा है प्रवास के अपकर्ष कारक लिखिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि लघु एवं बृहत उद्योगों में तीन अंतर लिखिए, तीन उत्तर लिखिए या फिर तीन अंतर ही है आपका, ये अंतर है। उसके बाद इसी का अथवा है प्राथमिक एवं द्वितीय क्रियाकलाप में तीन अंतर लिखिए। सोलहवां क्वेश्चन है ग्रामीण एवं नगरीय जनसंख्या में कोई तीन अंतर अथवा प्रवास के सामाजिक परिणाम लिखिए। उसका सत्रहवां क्वेश्चन आपका बंजर व व्यर्थ भूमि एवं कृषि योग्य व्यर्थ भूमि में अंतर लिखिए, ये भी आपका इंपॉर्टेंट ही है, तो आप लोग इसको भी एक बार नीचे हम आपको इसका आगे चल आगे पूरा आंसर बताएंगे, आप लोग वहां से देख लीजिएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, मैं बार बार बता रहा हूँ, आप लोग Telegram join kijiye. इसी का अथवा है रबी की एवं खरीफ की फसल में कोई तीन अंतर लिखिए। अठारहवां क्वेश्चन है इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र का सिंचाई पर क्या प्रभाव पड़ा लिखिए। इसी का अथवा है भारतीय राष्ट्रीय जल नीति 2002 की विशेषताएं लिखिए। अथवा उन्नीसवां क्वेश्चन है आपका, उन्नीसवां क्वेश्चन है विश्व के मानचित्र में निम्न को दर्शाइए। तो आपको यहाँ पे एक मानचित्र दिया जाएगा जो कि विश्व का है, उसमें से आपको ये ऑप्शन दिए, इनको इनको आपको दर्शाना है कि ये आखिर विश्व के मानचित्र में कहाँ स्थित है। तो ये आपके यहाँ पे दिए हुए हैं, आप लोग को इनको देखना, इसी का अथवा भी है, ये भी दिए हुए हैं, आपको इनको विश्व के मानचित्र में बताना है। उसके बाद बीसवां क्वेश्चन है कि भारत के मानचित्र में, तो भारत के मानचित्र में दिल्ली, अरब सागर, केरल या फिर उसके बाद अथवा छोटा नागपुर, पठार, मुंबई, कोलकाता, ये सारी चीजें आपके भारत के मानचित्र में है, तो आपको इनको बताना है। अब आइए दोस्तों, अब अपन बात करते हैं जो आपके यहाँ पे क्वेश्चन आंसर हैं। तो हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर लेकर के आए हैं, बाकी तो आपको वहाँ बुक से मिल ही जाएंगे इंपॉर्टेंट, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसके आंसर। अब आपको यहाँ पे ये नहीं देखना है कि यहाँ पे प्रश्न एक डाला है, प्रश्न दो डाला है, आप बस वहाँ से क्वेश्चन देखें, उसी के आधार पर यहाँ पे आंसर आपका है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, बंजर भूमि तथा कृषि योग्य व्यर्थ भूमि में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पे आपका ये पूरा आंसर दिया हुआ, आप लोग इसको देख सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पे है कि प्रवास के सामाजिक व जनांकीय परिणाम क्या क्या है। तो इसका ये पूरा आंसर आपका दिया हुआ, पॉइंट वाइज पूरे आंसर दिए हुए हैं, तो आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। Telegram join kijiye, पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। उसके बाद एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, ग्रामीण जनसंख्या और नगरीय जनसंख्या में क्या अंतर है, स्पष्ट कीजिए। तो आपका यहाँ पे अंतर यहाँ पे पांच पॉइंट में पूरे अंतर यहाँ पे दिए हुए हैं, तो आप लोग इनको भी देख सकते हैं, इनको भी आप लिख सकते हैं। ठीक, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि प्राथमिक एवं द्वितीय गतिविधियों में क्या अंतर है, ये उसका पूरा अंतर आपका यहाँ पे पांच पॉइंट में इसका भी अंतर आपका दिया हुआ, तो आप लोग इसको देख सकते हैं। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले तीन भौगोलिक कारकों का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ पे तीनों भौगोलिक कारक, पहला जल की उपलब्धता, दूसरा भू आकृति, तीसरा जलवायु आपके सामने दिया हुआ है, आप लोग इसको भी देख सकते हैं। उसके बाद एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि प्रदूषण और प्रदूषकों में क्या भेद है, तो ये इसका आंसर अलग अलग प्रदूषण और प्रदूषक दोनों का दिया हुआ, आप लोग इसको लिख सकते हैं। अब एक जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था दोस्तों कि गैरिसन नगर क्या होते हैं, उनका क्या प्रकार होता है, तो ये आपका यहाँ पे आंसर दिया हुआ, आप इसको ध्यान से देखिए और इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूपों का वर्णन कीजिए, तो आपका रैखिक प्रतिरूप यहाँ पे बना के प्रस्तुत किया गया है। आपका चार अंक का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको देख सकते हैं।
उसके बाद आगे एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि कृषि आधारित उद्योगों के नाम लिखिए, तो यहाँ पे कृषि आधारित कौन कौन से उद्योग हो सकते हैं, तो मुर्गी पालन, दुग्ध व्यवसाय, मधुमक्खी पालन, धान एवं दालों का उद्योग, इस प्रकार से अनाज पीसना, चक्की, ये सारी चीज़ आपका क्या कृषि आधारित उद्योग है जो कि आपको पता ही होगा। उसके बाद आपसे राष्ट्रीय जल नीति से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये उसका भी आंसर है, आप लोग इसको भी लिख सकते हैं। ये पूरा एकदम पॉइंट वाइज एकदम अच्छी तरह से आपके सामने आंसर बताया गया है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था रेंटजेल के अनुसार मानव भूगोल के दृश्य सर्वत्र पर्यावरण से संबंधित होते हैं। आपसे पूछा गया था मानव भूगोल की परिभाषा पूछी गई थी रेंटजेल के अनुसार, तो ये आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहा वो है ये, आप लोग इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए, जो भी करना आप इसका कर लीजिए। उसके बाद एक आपसे प्रश्न पूछा गया था चलवासी तथा व्यापारिक पशुपालन में निम्नलिखित अंतर, तो चलवासी पशु चारण और व्यापारिक पशुपालन में आपका अंतर यहाँ पे दिया हुआ, आप लोग इसको लिख सकते हैं। अब इसमें आपसे पूछ सकता है कि चलवासी पशु चारण की विशेषताएं लिखिए, तो सेम अंतर वही आपका अंतर वही विशेषताएं, सारी चीजें सेम रहती हैं, तो आप एक ही चीज से दो तीन आंसर बना सकते हैं यदि आप एक आंसर अच्छे तरह से पढ़े हैं। तो उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आ रहा होगा, तो आप लोग वीडियो लाइक जरूर कर दीजिए दोस्तों। उसके बाद एक क्वेश्चन था आपका कि कृषि आधारित व्यवसाय कौन कौन से हैं, तो आप लोग इसमें लिख सकते हैं चॉकलेट उद्यम से उद्यम एक है कृषि आधारित, अगरबत्ती क्षेत्र में आपका कृषि आधारित ही आता है अगरबत्ती क्षेत्र का व्यवसाय। कृषि आधारित व्यवसाय की मॉडल परियोजनाएं कुछ इस प्रकार हैं कि केचुआ खाद, मधुमक्खी पालन, मशरूम उद्योग, रेशम उद्योग, ये आपके कृषि आधारित उद्योग हैं। तो उम्मीद है दोस्तों कि यह वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया है। साथ ही दोस्तों यदि आपको लगता है कि कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर मैं इसमें नहीं दे पाया हूँ, आप कमेंट के माध्यम से बताइए, हम उसका आंसर आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा देंगे। तो उम्मीद है वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, तो आप लोग वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट मॉडल पेपर के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।